तो ये दोनों फ़ोन आप फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हो, वो भी तीस हज़ार के नीचे। एक है Nothing Phone 1 और एक है वीवो का V27। इसे आप ऑफलाइन में ट्राई करना, ये और सस्ता मिल जाएगा। बट खरीदना किसे है वही जानते हैं बहुत सिंपल तरीके से। मेरा नाम है Prabh virk, पहली बार इस चैनल पे हो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तीन लाख सब्सक्राइबर करने हमने। पहले हम बॉक्स कंटेंट की बात करें तो वीवो वालों ने आपको कवर और चार्जर बॉक्स के अंदर दिया है, कुछ भी अलग से नहीं खरीदना है। वहीं पर Nothing Phone 1 में आपको ये कवर और चार्जर अलग से खरीदना पड़ता है। तो बॉक्स कंटेंट का अगर नंबर देना है और आपको कुछ भी और इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा एक बार फ़ोन खरीदने से, तो वीवो वालों ने वहाँ अच्छा काम किया है। फिर बात करते हैं डिज़ाइन की, तो Nothing Phone 1 एक ट्रांसपेरेंट बैक लेके आता है जिसमें आपको लाइटें मिलती हैं। वहीं पर वीवो वाला एक टिपिकल डिजाइन लेके आता है, एक रिंग शेप में लाइट है, इसका ग्लास बैक बाहर लेके जाओगे तो कलर भी चेंज करता है। इवन वीवो वाला तो कंफर्टेबल भी बहुत है, 179 ग्राम तक ही पहुंचता है वेट इसका, और नथिंग का 205 ग्राम तक पहुंच जाता है। वेट में काफी बड़ा डिफरेंस है। इवन Nothing Phone 1 इतना थिक है कि आप उसमें से दो वीवो के फोन निकाल सकते हो, वो इतना स्लिम है। तो अब आपको डिसाइड करना है एक ट्रांसपेरेंट बैक वाला फोन जिसमें लाइटें मिलती हैं या आपको एक टिपिकल डिजाइन वाला फोन जो बाहर जाके कलर चेंज करता है लेकिन बहुत कंफर्टेबल है। तो ये कंप्लीटली आपके ऊपर है। बट बिल्ड के अंदर एक क्लियर विनर है। Nothing Phone 1 में आपको मेटल का फ्रेम मिलता है, आगे पीछे गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है। वीवो के अंदर प्लास्टिक का फ्रेम है और आगे पीछे आपको स्कॉट जेंसन की प्रोटेक्शन मिलती है। तो गोरिल्ला ग्लास 5 और मेटल का फ्रेम बिल्ड के अंदर क्लियर विनर है और ज्यादा प्रीमियम आपको फील होगा। वैसे डिस्प्ले के अंदर भी क्लियर विनर है। दोनों फोन ही एक पंचहोल वाली फुल एच डी एमोलेड लेके आते हैं, लेकिन वीवो के बेजल्स कम है क्योंकि यहाँ पे कर्व डिस्प्ले है। दोनों यूज करने में काफी स्मूथ फील होती है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का यहाँ पे रिफ्रेश रेट है। लेकिन जब आप साइड बाय साइड कंटेंट देखोगे दोनों पे तो वीवो के कलर्स और वीवो की डिटेल्स बहुत बेहतर है। इवन ब्लैक्स भी जो है वीवो के अंदर ज्यादा अच्छे आते हैं और यूट्यूब के अंदर twenty one sixty P smoothly handle करता है। वहीं पे Nothing Phone 1 में ये रेजोल्यूशन पे अटकने लग जाता है। आउटर में लेके जाते हो वीवो के डिस्प्ले ज्यादा ब्राइटनेस लेके आती है तेरह सौ निट्स, इसलिए इसे आसानी से आप यूज कर सकते हो। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दोनों का इन डिस्प्ले है, लेकिन वीवो का जो स्पीड है फिंगरप्रिंट स्कैनर का बहुत ज्यादा फास्ट है। नथिंग फोन वालों ने थोड़ा सा तो इंप्रूव किया है, स्पीड इंक्रीज हुई है इसके अपडेट के थ्रू, लेकिन आपको होल्ड करके रखना ही पड़ता है, बिल्कुल सेंटर में जब लगाओगे तभी खुलता है। वीवो में ऐसा नहीं है, वीवो में फास्ट भी है और बिल्कुल सेंटर में आपको लगाने की जरूरत नहीं है। और इसमें ब्लैक्स भी ज्यादा अच्छे हैं, नथिंग में ब्लैक्स उतने अच्छे नहीं है। आप किसी भी नथिंग यूजर से पूछोगे वो बोलेंगे कि यार यहाँ पे टिंट इश्यूज वगैरह भी मिलते हैं। आप फ्लिपकार्ट पे भी नेगेटिव रेटिंग देखोगे डिस्प्ले में तो वहां पे भी काफी लोगों ने रिपोर्ट किया है। तो हाँ, डिस्प्ले क्वालिटी के अंदर आपको वीवो वाला ज्यादा अच्छा पैनल देता है, लेकिन साउंड क्वालिटी के अंदर भी क्लियर विनर है। वैसे दोनों फोन बॉटम में एक स्पीकर लेके आते हैं, लेकिन नथिंग में एक टॉप पे भी है, मतलब नथिंग में दो स्पीकर है एंड वीवो में एक। वीवो का एक भी अच्छा है लेकिन दो जितना अच्छा नहीं जितना नथिंग के स्पीकर्स हैं। तो साउंड क्वालिटी के अंदर भी नथिंग एक पॉइंट लेके जाता है। फिर सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो दोनों फोन ही लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन पे चल रहे हैं जो कि एंड्रॉइड 13 है, एंड दोनों ही फोन ही एंड्रॉइड 15 तक पहुंचेंगे, तो अपडेट प्रॉमिस भी सेम है। लेकिन नथिंग वाला एकदम क्लीन सॉफ्टवेयर लेके आता है जिसमें कोई एड्स नहीं, जिसमें कोई ब्लोटवेयर नहीं और एक स्टॉक एंड्रॉइड वाला एक्सपीरियंस मिलता है। वहीं पे वीवो का फन टच ओएस पे बेस्ड है जिसमें आपको बहुत सारे ब्लोटवेयर और एड्स मिलती हैं। बट इन सारी एड्स और इन सारे ब्लोटवेयर को आप तीन स्टेप में अनइंस्टॉल कर सकते हो। एक video देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, दो मिनट लगेंगे, क्योंकि अगर क्लीन कर लोगे उसके बाद सॉफ्टवेयर में फीचर्स बहुत सारे हैं। यहाँ पे आपको ऐप लॉक मिलता है, ऐप्स को हाइड कर सकते हो, ड्यूल ऐप्स क्रिएट कर सकते हो, चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। तो सॉफ्टवेयर वाला पॉइंट भी मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, एकदम क्लीन सॉफ्टवेयर वाला फोन लेना है या एक फीचर रिच वाला सॉफ्टवेयर लेना है जिसमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी एड्स और ब्लोटवेयर इंस्टॉल करने की। एक बार करोगे क्लीन हो जाएगा, लेकिन फीचर्स बहुत सारे मिलेंगे। लेकिन अब परफॉर्मेंस किसकी अच्छी है? मीडियाटेक का 7200 प्रोसेसर है वीवो के अंदर, वहीं पे स्नैपड्रैगन 778G processor है नथिंग के अंदर। पहले आप स्कोर्स देख लो, एंटूटू और गीकबेंच स्कोर जब आप देखोगे तो वीवो के ज़्यादा अच्छे आते हैं। एंड इससे एक चीज़ क्लियर है कि वीवो वाला ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर लेके आता है, बट क्या वो दिखता है तो नॉर्मल टास्क में बिल्कुल नहीं दिखेगा। नथिंग वालों ने इतना ऑप्टिमाइज्ड किया अपने सॉफ्टवेयर को और इतना ऑप्टिमाइज्ड किया है प्रोसेसर को, छोटे ऐप्स खोलोगे एकदम एक्जैक्टली सेम टाइम पे खुलते हैं एंड नॉर्मल टास्क में आपको बिल्कुल भी डिफरेंस फील नहीं होगा, दोनों फोन ही बिल्कुल नहीं अटकते हैं एंड अच्छी परफॉर्मेंस आपको देंगे। इवन बड़े ऐप्स के अंदर भी, पहले मैंने सीओडी लॉन्च किया, हल्की सी स्पीड इंक्रीज करते हैं एंड एक्जैक्टली सेम टाइम पे ओपन होते हैं। न्यू स्टेट मैंने ओपन किया, स्पीड इंक्रीज की, यहाँ पे भी सेम देखने को मिला कि न्यू स्टेट भी सेम टाइम पे ओपन होता है। तो वहाँ हैवी परफॉर्मेंस भी exactly same app opening times तो एटलीस्ट है। वीडियो रेंडरिंग टेस्ट जब मैंने किया, काइन मास्टर में सेम वीडियो एडिट की और हल्की सी एक्सपोर्ट करते हैं ten eighty P thirty F P S पे, स्पीड इंक्रीज करते हैं and same exactly same time पे Nothing Phone 1 इसे रेंडर करता है। तो वीवो वाला ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर लेके आता है, लेकिन Nothing Phone 1 वालों ने इतना ऑप्टिमाइज किया है कि एक्जैक्टली सेम परफॉर्म कर जाते हैं। अभी तक वैसे वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना, इस पे कुछ लोग और आ सकेंगे चैनल पे। अब बात करते हैं कैमरे की, ये इंपॉर्टेंट है। 50 मेगापिक्सल का दोनों में ही मेन सेंसर मिलता है एंड इसे आप दिन में यूज करते हो तो कलर्स और स्किन टोन्स का बड़ा डिफरेंस आपको फील होगा। वीवो वाला हमेशा ये दोनों चीजें अच्छी रखता है। एचडीआर दोनों में ही काम कर रहा है, लेकिन वीवो में एचडीआर ज्यादा अच्छा काम कर रहा है। बैकग्राउंड में भी लाइट कंट्रोल अच्छी होती है, आपके ऊपर भी लाइट कंट्रोल अच्छी होती है, ओवरऑल फोटो ज्यादा बेहतर फील होती है। सेम चीज आपको रात में मिलेगी, किसी भी चीज पे जूम करते हो तो वहां ज्यादा डिटेल्स मिलती है, जो लिखा वगैरह टेक्स्ट वगैरह वो ज्यादा अच्छा है। ट्रक वगैरह देखोगे तो ज्यादा क्लियर है वीवो के अंदर, और डिटेल्स के अलावा स्किन टोन्स एंड कलर्स में ज्यादा डिफरेंस है एंड मेन कैमरा जो है वीवो का ज्यादा अच्छा है। लेकिन अल्ट्रावाइड में क्या है, क्योंकि नथिंग वाला पचास मेगापिक्सल का कैमरा लेके आता है, वहीं पे आठ मेगापिक्सल का है अल्ट्रावाइड वीवो के अंदर। एंड बहुत हैरानी होती है जब हम जूम करके देखते हैं, दोनों फोन में आपको डिटेल नहीं मिलेगी, लेकिन नथिंग में तो होनी चाहिए थी। एंड बेस्ट पार्ट है, मैंने इसे पचास मेगापिक्सल वाले मोड में खींचा है, पंद्रह एमबी की इसकी फोटो है एंड ऑब्वियसली वीवो की कम होगी, ये सिर्फ चार एमबी की फोटो है, लेकिन डिफरेंस देख रहे हो भाई बिल्कुल नहीं है। अल्ट्रावाइड में दोनों ही इतने कुछ खास काम नहीं करते, फिर भी स्किन टोन्स और कलर्स जो है वीवो के अच्छे हैं। रात के अंदर भी सेम चीज आप जूम करके देखते हो, दोनों में ही बिल्कुल डिटेल नहीं आती। एंड नथिंग का पचास मेगापिक्सल भी बिल्कुल यूजेबल नहीं है एंड बहुत काम करने की जरूरत है। एंड्रॉइड में मेगापिक्सल का पता नहीं क्या हिसाब रहता है, पचास मेगापिक्सल भी अजीब सा ही काम करते हैं और इतनी डिटेल नहीं प्रोड्यूस करते। खैर सेल्फी कैमरे के अंदर सोलह मेगापिक्सल है नथिंग में और पचास मेगापिक्सल है वीवो के अंदर। एंड दिन में चेक करते हो तो यहाँ पे भी आपको सेम चीज मिलेगी, स्किन टोन्स और कलर्स जो है वो वीवो के बहुत बेहतर है। हल्की सी एक रेडिश टोन आती है जो ज्यादा अच्छी फील होती है, इवन डिटेल्स भी ज्यादा। एंड रात में डिटेल्स का ज्यादा डिफरेंस फील होगा। नथिंग वाला भाई बहुत ही खराब काम करता है, रात में इसे यूज नहीं कर सकते। वहीं पे वीवो की इमेजेस ज्यादा ब्राइट हैं, ज्यादा क्लियर है और आपको ज्यादा डिटेल भी मिलती है। वैसे जितनी फोटोज मैंने पीछे दिखाई है सारी गूगल ड्राइव पे सेव कर दिया, आप खुद जाके भी चेक कर सकते हो। लेकिन हाँ, कैमरे के अंदर क्लियर विनर है, स्पेशली मेन कैमरा और सेल्फी कैमरा वीवो का बहुत अच्छा है। वीडियो बनाते हो बैक कैमरे से दोनों फोन फोर के थर्टी एफ पे सपोर्ट करते हैं, दोनों में ही ओ I S मिलता है एंड दोनों की स्टेबल आपको फुटेज मिलती है। सामने लेकिन वीवो वाला फोर के थर्टी एफ पे वीडियो बना सकता है सेल्फी कैमरे से भी, एंड यहाँ पे भी ज्यादा डिटेल है। नथिंग वाला सिर्फ ten eighty P thirty F P पे। तो वीडियो रिकॉर्डिंग के अंदर भी वीवो वालों ने ज्यादा अच्छा काम किया है। नेटवर्क के अंदर दोनों फोन फोर जी प्लस सपोर्ट करते हैं, फोर जी मस्त चल रहा है, फाइव जी भी दोनों में अच्छा चल रहा है। स्लॉट यहाँ पे ऐसा दिया है दोनों में कि आप दो सिम यूज कर सकते हो, या एस डी कार्ड का ऑप्शन नहीं है।
दोनों में ही दो माइक देखे एंड कॉल क्वालिटी भी अच्छी है। लेकिन बैटरी के अंदर चार हज़ार छह सौ एम एच की बैटरी है वीवो के अंदर, वहीं पे चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी है नथिंग के अंदर। एंड देखो दोनों की बैटरी ऐसी कि हैवी यूसेज करोगे आपको लगभग शाम के टाइम पे दोबारा इन दोनों फोन को चार्ज करना पड़ेगा। एक दिन अगर आप नॉर्मल टास्क करते हो तभी निकल सकता है। लेकिन वीवो वाला जो चार्जर लेके आता है बॉक्स में वो ज्यादा पावरफुल है और ये पचास मिनट के अंदर ही जीरो से हंड्रेड चार्ज कर देता है। वहीं पे नथिंग फोन में अगर आप अलग से भी खरीदते हो या कोई भी आप यूज करते हो चार्जर तो मैक्सिमम ये एक घंटा पंद्रह मिनट में जीरो से हंड्रेड चार्ज होता है। तो चार्जिंग टाइम स्पेशली वीवो का अच्छा है। तो बैटरी की ओवरऑल परफॉर्मेंस वीवो की ज्यादा अच्छी मिलती है। अब आखिरी में किसे आपको चूज करना चाहिए, तो ये रहे दोनों के पॉजिटिव साइड बाय साइड। तो वीवो वाला बॉक्स में आपको सब कुछ देता है, इसका कंफर्टेबल डिजाइन है, इसकी डिस्प्ले ज्यादा अच्छी है, सॉफ्टवेयर में ज्यादा फीचर है, बेटर कैमरा है और फास्टर चार्जिंग है। वहीं पे Nothing Phone 1 एक बेटर बिल्ड लेके आता है जिसके स्पीकर ज्यादा अच्छे हैं और सॉफ्टवेयर भी ज्यादा क्लीन है। ये तीन पॉजिटिव है नथिंग के अंदर एंड ज्यादा पॉजिटिव है वीवो के अंदर। अब आपको डिसाइड करना है कौन सा पॉजिटिव आपके लिए ज्यादा मायने रखता है। वैसे वीवो का फोन मुझे ज्यादा बैलेंस्ड फील हुआ और ये चीज बहुत कम होती है कि वीवो के फोन बैलेंस्ड हो और प्राइसिंग भी अच्छी रखी जाए। ऑफलाइन में चेक करना इसकी प्राइसिंग, काफी लोग मैंने कमेंट पढ़े थे कि सत्ताईस हज़ार में मिल गया, साथ में टी डब्ल्यू एस भी फ्री में मिल गए। तो हाँ, वीवो का बहुत कम चांसेस होते हैं, बट इस बार इन लोगों ने अच्छा काम किया है। होप ये वीडियो अच्छी लगी हो, क्लियर आंसर आपको मिला हो एंड आसानी से आप डिसाइड कर सकते हो। अगर ऐसी वीडियोस आपको अच्छी लगती है, मैं ऐसी वीडियोस बनाता हूँ जो सिंपल इधर उधर की बात ना हो एंड आसानी से आपको समझ आ जाए, तो प्लीज यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना, लाइक एंड शेयर कर दो ताकि कुछ लोग और इस चैनल पे आ सकेंगे। प्लीज अगर आपको कोई भी सवाल रह गया तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.